Hello guys, welcome to C2C Mentors. तो आज कुछ क्वांट्स के लॉग्स के ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और Important क्वेश्चन जो Mocks के अंदर आप लोग छोड़ के आ जाते हो, जो Mocks के अंदर आप लोग छोड़ के आ जाते हो अभी तक। दो क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, मतलब उसके अंदर टाइम लगेगा ऑब्वियसली थोड़ा सा, बट आप लोगों का कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा वो चीज़ को लेकर, ठीक है। वो क्वेश्चन आप लोगों के कभी भी गलत नहीं हो पाएंगे, ये मेरा प्रॉमिस है आप लोगों से। तो without wasting any further time guys, थोड़ा सा प्लीज़ चैनल को सपोर्ट दिखाओ, लाइक करो यार वीडियोस को, इतना अच्छा कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। वीडियोस को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड ऑटोमेटिकली आप लोगों का कंटेंट आता रहेगा फ्री वाला। ओके चलो, without wasting any time let's jump to two things. दो चीज़ें पढ़ेंगे बेटा आज, एक कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड मेंटिसा। क्या पढ़ेंगे? Characteristics and mantissa. Mantissa spelling के ऊपर मत जाना बेटा, कहीं कमेंट बॉक्स भर दो इस चीज से कि स्पेलिंग ही सर आप लोगों ने तो गलत लिख दी तो क्या पढ़ोगे। स्पेलिंग नहीं मैटर करती है, ठीक है, कंसेप्ट मैटर करता है। तो बेटा मैं लिखता हूँ log x, log x is equals to three point two five, ठीक है, log x is equals to three point two five ये मैं लिखता हूँ। तो अगर मैं कोई भी नंबर लिख रहा हूँ, अगर मैं कोई भी नंबर लिख रहा हूँ, जैसे ये ही नंबर मान लो three point two five, three point two five, तो इसके अंदर क्या होता है बेटा, थ्री जो कंपोनेंट है ना, ये इसका कैरेक्टरिस्टिक है। क्या है? कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है। ये नंबर जो है ये इसका मेंटिसा है, ठीक है, ये नंबर जो है ये इसका मेंटिसा है। कैरेक्टरिस्टिक जो होता है ना बेटा, ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकता है, बट जो मेंटिसा होगा ना वो हमेशा पॉजिटिव होगा, वो हमेशा पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो अपन बात करते हैं बेटा, जैसे log 2 है हमारे पास, log 2 की वैल्यू होती है बेटा zero point three zero one zero, three zero one zero, ये log 2 की हमारे पास वैल्यू होती है बेटा, ठीक है। तो जीरो इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है बेटा, जीरो इसका कैरेक्टरिस्टिक है, ओके, और point three zero one zero इसका मेंटिसा है। यहाँ तक सबको समझ में आया? यहाँ तक सबको समझ में आया? अगर मैं बात करूं माइनस थ्री पॉइंट फाइव नंबर है तो इस केस में क्या होगा सर? तो बेटा माइनस थ्री क्या हो जाएगा, माइनस थ्री क्या हो जाएगा, कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा, कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा। सोचो आराम से, कैरेक्टरिस्टिक माइनस थ्री होगा क्या? नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सर अगर आपने माइनस थ्री कैरेक्टरिस्टिक को रखा तो आपका मेंटिसा तो हमेशा पॉजिटिव आना चाहिए, तो मेंटिसा अगर आपका हमेशा पॉजिटिव आएगा तो मेंटिसा तो जीरो पॉइंट फाइव ही होगा, करेक्ट? मेंटिसा तो जीरो पॉइंट फाइव ही होगा, येस और नो? मेंटिसा तो जीरो पॉइंट फाइव ही होगा। तो नेगेटिव नंबर के केस में आपका कैरेक्टरिस्टिक जो होता है वो माइनस फोर हो जाता है। क्या हो जाएगा? माइनस थ्री का माइनस फोर हो जाएगा। क्या समझ में आई ये चीज? क्या समझ में आई ये चीज? ऐसे ही मैं अगर आपको नंबर देता minus three point one two five, तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता? इसका कैरेक्टरिस्टिक बेटा माइनस फोर होता, इसका कैरेक्टरिस्टिक जो है वो माइनस फोर होता, लेकिन इसका मेंटिसा क्या हो जाता? इसका मेंटिसा बेटा पॉजिटिव रहेगा हमेशा, तो 0.875। समझ रहे हो क्यों? Minus four plus zero point eight seven five करोगे तभी तो ये नंबर निकल के आएगा, येस और नो? तभी तो ये नंबर निकल के आएगा, येस और नो? लास्ट एक कॉन्सेप्ट और देखो, ये कंसेप्ट और देखो, ये कैरेक्टरिस्टिक मेंटिसा बताना जरूरी है बेटा, इसके बिना वो कंसेप्ट समझेगा नहीं जो समझाना है। लास्ट नंबर है, इस पर ट्राई कर लो। इसका कैरेक्टरिस्टिक्स माइनस फाइव होगा और मेंटिसा इसका जीरो पॉइंट सेवन फाइव होगा। सब लोगों को क्लियर है ये चीज़? सब लोगों को क्लियर है ये चीज़? ठीक है, याद रखना इस चीज़ को, अभी काम आएगी। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं। Log 2, log 3, log 4 की वैल्यू, log 2, log 3 और log 5 की वैल्यूज याद रख के जाना। अब हम बात करेंगे आज नंबर ऑफ डिजिट्स के क्वेश्चन की। हमेशा ये क्वेश्चन आके तंग करता है बच्चों को, नंबर ऑफ डिजिट्स वाला क्वेश्चन। कैरेक्टरिस्टिक जो है, कैरेक्टरिस्टिक्स जो है इसके ऊपर बेस्ड है बेटा ये चीज़। ठीक है, अगर मैं बात करूं बेटा आपसे कि 10 में नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है तो आप लोग क्या बोलोगे बेटा? 2 है। अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि 10 से 99 में बेटा कितनी नंबर ऑफ डिजिट्स हैं तो भी आप बोलोगे 2 है। मैं आपको बोलूं बेटा 100 से लेकर 999 तक कितनी डिजिट्स हैं? 3 है। 1000 से लेकर 9999 तक कितनी डिजिट्स हैं? 4 है। ठीक है, क्वेश्चन आएगा बेटा 3 की पावर 47 में find the number of digits. आप तो क्वेश्चन से ही भाग जाओगे, आप तो क्वेश्चन से ही देख के भाग जाओगे इसको कि कैसे करेंगे इसको, कैसे करेंगे इसको। बेटा आप लोगों को एक चीज समझाता हूँ, log base 10 10 1 होता है, येस और नो? Log base 10 10 1 होता है, येस और नो? ठीक है, सोचो आराम से क्या होता है, क-, क्या होता है, जल्दी सोचो क्या होता है, जल्दी सोचो क्या होता है, जल्दी सोचो। Log 10 10 1 होता है, लेकिन अगर मैं इसमें नंबर ऑफ डिजिट्स की बात करूं तो क्या मैं इसमें एक प्लस वन करूंगा तो 2 आ जाएगा, येस और नो? क्या मैं इसमें प्लस वन करूंगा तो 2 आ जाएगा, येस और नो? सोचो आराम से। लॉग बेस 10 11 में भी, लॉग बेस 10 11 में भी, 11 में नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है? लॉग बेस 10 11, 11 में नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है? 2 है, तो इसका आंसर भी 2 आएगा, येस और नो? अगर मैं तुम लोगों से बात करता हूं बेटा लॉग 10 100, तो इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूं, इसकी वैल्यू क्या होती है बेटा, इसकी वैल्यू 2 होती है। कैसे सर? ये देखो बेटा लॉग बेस 10, इसको 10 स्क्वायर लिखेंगे, ये स्क्वायर वाला नंबर आगे आ जाएगा और ये तो 1 होता ही है, तो ये क्या हो जाएगा 2 क्रॉस 1। तो इसमें नंबर ऑफ डिजिट्स के लिए मैंने एक और प्लस वन किया, येस और नो, एक और प्लस वन किया तो नंबर ऑफ डिजिट्स 3 आ गया, येस और नो। अब मैं तुमसे पूछूं बेटा log base 10,000, log base 10,000 number of digits के लिए क्या करोगे, इसकी वैल्यू जो भी होगी उसके अंदर एक प्लस वन कर दूंगा, इसकी वैल्यू जो भी होगी उसके अंदर एक प्लस वन कर दूंगा, येस और नो, येस और नो, समझ गए इस चीज को? तो क्या निकल रही है चीजें बेटा, तो इसका मतलब क्या निकल रहा है, इसका मतलब निकल रहा है, अभी क्वेश्चन पूरा सॉल्व करके दिखाऊंगा कैसे होता है, डोंट वरी, क्वेश्चन पूरा सॉल्व करके दिखाऊंगा, डोंट वरी।
नंबर ऑफ डिजिट्स का फॉर्मूला क्या निकला? वो निकला बेटा कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक जो भी है प्लस वन। सबको समझ में आया? नंबर ऑफ डिजिट्स का फॉर्मूला क्या निकला? Characteristics plus one, characteristics plus one, ठीक है। क्वेश्चन आया बेटा, क्वेश्चन आ गया कि टू की पावर फिफ्टी में कैलकुलेट करके बताओ मेरे को नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी होती हैं। आप लोगों को क्या सिखाया बेटा? लॉग ले लो पहले इसका, लॉग बेस टेन टू की पावर फिफ्टी, यस और नो। फिफ्टी बेटा आगे आ जाएगा प्रॉपर्टी के हिसाब से, लॉग बेस टेन टू आगे क्यों आ जाएगा? क्योंकि ये प्रॉपर्टी आप लोगों को वीडियोस में सिखाई है। लॉग बेस टेन ए की पावर बी है तो वो हो जाता है बी लॉग बेस टेन ए, ठीक है, बी लॉग बेस टेन ए, फिफ्टी आगे आ जाएगा और ये फॉर्मूला है, ये कैरेक्टरिस्टिक होगी और इसके अंदर प्लस वन हो जाएगा। लॉग टू की वैल्यू क्या होती है बेटा? Zero point three zero one zero, अभी सिखाया आप लोगों को, प्लस वन कर दोगे इसके अंदर तो फिफ्टीन पॉइंट थ्री आएगा लगभग, ठीक है, fifteen point three plus one sixteen point three. जो भी आपका आंसर आएगा ना, अब आप इसको नंबर स्केल पे दिखाओगे 16.3 ऐसे, तो इसके जो लेफ्ट साइड वाला इंटीजर होगा पहला, वो इसका आंसर होगा। तो 2 की पावर 50 में नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी हो जाएगी बेटा? नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी हो जाएगी? 16 आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्या आंसर हो जाएगा? 16 आंसर हो जाएगा। एक और कंसेप्ट देखो, एक और चीज, एक और क्वेश्चन से समझो, एक और क्वेश्चन से समझो, बट उससे पहले आप लोगों को क्या सीखना जरूरी है? उससे पहले आप लोगों को क्या सीखना जरूरी है कि log 2, log 3, log 5 की वैल्यूज ही नहीं पता सर हमें, तो कोई बात नहीं बेटा, लिखवा देता हूँ, याद रखना उस चीज को, ठीक है। लॉग 2, लॉग 3 और लॉग 5, ठीक है। लॉग 2 की वैल्यू होती है zero point three zero one zero, log 3 की वैल्यू होगी बेटा zero point four seven seven one और लॉग 5 की वैल्यू होती है 0.699, ठीक है। मैं तुमसे पूछता हूँ बेटा 3 की पावर 20 में कितनी नंबर ऑफ डिजिट्स आएगी? तुम्हें पता है बेटा लॉग लूंगा 3 की पावर 20 का और इसके अंदर प्लस वन कर दूंगा, तो ये 20 log base 10 3 plus one, जब कुछ भी बेस नहीं होता तो बेस 10 होता है। लॉग 3 की वैल्यू होती है 20 into zero point four seven seven one plus one, twenty into ये करोगे कितना आएगा बेटा? करो करो जल्दी करो, तो बेटा ये आ जाएगा two four five nine, yes nine point five four two आ जाएगा, यस और नो, प्लस वन, ठीक है, प्लस वन। आंसर क्या आया? 10.5। क्या बोला था? नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करो 10.5 को, इसके लेफ्ट में जो सबसे पहला इंटीजर होगा वो आप लोगों का आंसर होगा। तो क्या आंसर होगा आप लोगों का? 10 आप लोगों का आंसर होगा इस क्वेश्चन का। सब लोगों को नंबर ऑफ डिजिट्स का कंसेप्ट क्लियर हुआ? सब लोगों को नंबर ऑफ डिजिट्स का कंसेप्ट क्लियर हुआ? लाइक ठोक दो भाई लोग अगर क्लियर हो गया तो।
ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन और देख लो, फाइव की पावर थर्टी में क्या होगा बेटा, लॉग फाइव की पावर थर्टी में क्या हो जाएगा, ये thirty log base ten five plus one, log five की वैल्यू होती है zero point zero point six nine nine into thirty plus one, कितना हो गया बेटा, कितना हो गया, जल्दी करो इसको सॉल्व। ये हो जाएगा बेटा थ्री नाइन जा नाइन जीरो और एटीन, थ्री वन जा थ्री और two, two point zero nine seven हो जाएगा, टू पॉइंट जीरो नाइन सेवन हो जाएगा, येस और नो, ये ट्वेंटी पॉइंट नाइन सेवन हो जाएगा, सॉरी ट्वेंटी पॉइंट नाइन सेवन हो जाएगा प्लस वन, तो ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन सेवन। तो आंसर क्या करोगे बेटा इसका, ट्वेंटी वन। क्यों? क्योंकि नंबर स्केल पे जो भी लेफ्ट में सबसे पहला इंटीजर आएगा वो आप लोगों का आंसर होगा। सब लोगों को समझ में आया, येस और नो? ठीक है, चलो एक क्वेश्चन दूसरा देखते हैं जो क्वेश्चन आप लोग हमेशा छोड़ते हैं। एक क्वेश्चन सर ये आता है जो हम, हम नहीं कर पाते हैं कभी कभी, ये भी डिमांड आई थी बेटा, log base three x plus log base x three is equals to seventeen by four, find the value of x, find x. ये आएगा बेटा सीधा सीधा क्वेश्चन। गाइस अगर मैं देखूं तो क्या इस चीज को मैं ऐसे लिख सकता हूं, one upon log base x three, यही तो सिखाया था ना बेटा प्रॉपर्टीज के अंदर कि लॉग बेस ए बी को हम लिख सकते हैं one upon log base b a, yes और नो। तो वही किया, plus log x three is equals to seventeen by four. अगर मैं ये देखूं, अगर मैं इसको ए टर्म कर दूं तो क्या मेरा ये वन अपॉन ए है, येस और नो, ये सेवनटीन बाई फोर के इक्वल है। ठीक है बेटा, इक्वेशन क्या बन गई, a square, a square plus one is equals to seventeen by four a, yes और नो, येस और नो। तो four a square plus four is equals to seventeen a, ठीक है, four a square minus seventeen a plus four, बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इतना सॉल्व करना आता होगा। फोर और फोर को मल्टीप्लाई करूंगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन से ट्राई करूंगा कि इसका सम सेवनटीन बना पाऊं। कैसे बनेगा बेटा, कैसे बनेगा, four a square minus sixteen a minus a plus four is equals to zero. तो four a, a minus four minus one a minus four is equals to zero. तो ए की वैल्यू क्या निकल के आ गई, एक वैल्यू फोर निकल के आ गई, एक वैल्यू वन बाय फोर निकल के आ गई। यहाँ तक सबको क्लियर है, यहाँ तक सबको क्लियर है, येस और नो, यहाँ तक सबको क्लियर है, ठीक है। अगर, अगर मैंने जिसको ए लिया उसकी वैल्यू क्या आई, फोर, उसकी वैल्यू क्या आई, फोर। अब आप लोगों को पता है बेटा, अब आप लोगों को पता है कि करना क्या है इसके अंदर, अब आप लोगों को बेटा पता है क्या करना है इसके अंदर, येस और नो, येस और नो, सोचो आराम से।
जब हमारे पास log a b is equals to c दे रखा होता है तो हम क्या बोलते हैं, a की power c is equals to b, तो x की power four is equals to three, x की power four is equals to three. दूसरा वाला क्या हुआ बेटा, log x three is equals to one by four, तो x की power one by four is equals to three. तो अगर मैं दोनों की पावर रेज टू फोर कर दूं तो क्या मेरा आंसर आ जाएगा, x is equals to three की power four that is equals to eighty one. ये वाला सॉल्यूशन क्यों नहीं लेंगे बताओ, ये वाला सॉल्यूशन क्यों नहीं लेंगे, अरे लेंगे इसको भी, x is equals to fourth root of three, fourth root of three, दोनों वैल्यू पुट करोगे दोनों से आंसर निकल के आ जाएगा, दोनों से आंसर निकल के आ जाएगा। अब ऑप्शन में कुछ भी दे रखा हो आप लोग मार्क कर सकते हो, ये दे रखा हो ये मार्क करना, ये दे रखा हो ये मार्क करना। सब लोगों को समझ में आया येस और नो? अगर आया तो प्लीज लाइक करो। अगले कंसेप्ट पे मिलेंगे, किसी नंबर सिस्टम के कंसेप्ट के साथ मिलते हैं जल्दी, ठीक है। Till then bye bye, take care and stay hydrated.